एक लड़की ट्रेन में बैठी किताब पढ़ रही थी। किताब का नाम था दी मैन। किताब में लिखा था कि ब्राज़ील के मर्द हसीन और पंजाब के मर्द पुरकशिश होते हैं। पास बैठा एक आदमी भी पढ़ने की कोशिश कर रहा था। अचानक लड़की ने तंग आकर पूछा, आपका नाम क्या है? आदमी, जी मेरा नाम रोनाल्डो गुज्जर है। बहू रोई जा रही थी। सास बच्चों की तरह समझाते हुए, क्या हुआ बेटा, क्यों रो रही हो? बहू, क्या मैं चुड़ैल जैसी दिखती हूँ? सास, नहीं बेटा बिल्कुल नहीं। बहू, क्या मेरी आंखें मेंढक की तरह हैं? सास, नहीं। बहू, क्या मेरी नाक पकौड़े जैसी है? सास, नहीं तो। बहू, क्या मैं भैंस जैसी मोटी और काली हूँ? सास, नहीं तो बिल्कुल नहीं। ये सब किसने कहा तुमसे? बहू, फिर सारे मोहल्ले वाले मुझे क्यों कहते हैं कि तुम बिल्कुल अपनी सास जैसी दिखती हो? शेख, मेरी बीवी बड़ी फजूल खर्च है। जिस दिन शादी हुई उस रोज़ हज़ार दो हज़ार मांगने लगी। दोस्त, वो इतने पैसों का क्या करती है? शेख, मुझे क्या पता, मैंने कभी दिए ही नहीं। अनस अली से, तुम देर से क्यों आए हो? अली बोला, गिर गया था और लग गई थी। अनस ने पूछा, कहाँ गिर गए थे और क्या लग गई थी? अली हंसते हुए बोला, बिस्तर पर गिर गया था और आंख लग गई थी। पठान के पास एक मेहमान आया। पठान, इस पंखे के नीचे बैठो, तुम्हें सवाब मिलेगा। मेहमान, वो क्यों? पठान, यारा हम ये पंखा मस्जिद से उतार कर लाया है। एक कंजूस आदमी सुबह सुबह टीवी का एंटीना छत पर चढ़कर दुरुस्त कर रहा था। उसका पाँव फिसला और नीचे गिर गया। जब वो अपने घर के बावर्ची खाने के करीब से गुजरा तो चीख कर बोला, बेगम नाश्ते में एक अंडा कम कर देना, आज मैं नाश्ता नहीं कर सकूंगा।
एक सिपाही ने एक लड़के को रोका जो बड़ी तेज़ी से कार चला रहा था। लड़के ने खिड़की से सर बाहर निकालते हुए कहा, क्या आपने ये पूछने के लिए मुझे रोका है कि मैं कार तेज़ क्यों चला रहा हूँ, या आप मेरे डैड के मुताल्लिक जानना चाहते हैं जो सिटी पुलिस स्टेशन के इंस्पेक्टर हैं? दुकानदार ख़रीदार से, ये मच्छरदानी अच्छी है क्योंकि एक मच्छर भी इसमें दाखिल नहीं हो सकता। ख़रीदार, अगर इसमें एक भी मच्छर दाखिल नहीं हो सकता तो फिर मैं दाखिल होकर कैसे आराम करूँगा? दुकानदार पेंटर से, मेरी दुकान की दीवार पर लिख दो कि यहाँ लिखने वाले को पुलिस के हवाले किया जाएगा। पेंटर, नहीं जनाब, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं। एक बेवकूफ़ कार की बैटरी लगवाने गया तो दुकानदार ने कहा, एक साइड की बैटरी लगा दो। बेवकूफ़ बोला, बार बार कौन आएगा, तुम दोनों साइड की बैटरी लगा दो। एक मर्तबा एक शख्स को पत्थर मिला, उस पर लिखा था, इसको उठाओ कुछ बन जाओगे। जैसे ही उसने पत्थर उठाया, नीचे लिखा था, बन गए ना पागल। एक राहगीर भिखारी से, कल तुम्हारे साथ एक अंधा भिखारी बैठा हुआ था, वो नहीं आया। भिखारी, जनाब वो स्टेडियम गया है मैच देखने। मैनेजर, मोहतरमा आपका ऑर्डर मौसूल हुआ, हमें अफसोस है कि आपको घरेलू ज़रूरियात का मज़ीद सामान उस वक्त तक नहीं दिया जा सकता जब तक आप हमारी पिछली रकम अदा नहीं कर देती। खातून ने जवाब दिया, मोहतरम मेरा ऑर्डर कैंसिल करो क्योंकि मैं इतने तवील अरसे तक इंतज़ार नहीं कर सकती। जाहिद और अनवर झगड़ पड़े। जाहिद बोला, मैं आपको शरीफ आदमी समझता था। अनवर बोला, मैं भी आपको शरीफ आदमी समझता था। जाहिद बोला, आप ठीक समझ रहे थे, मैं ही गलत था।
रात के वक्त एक कांस्टेबल किसी मकाम से गुजर रहा था कि उसे करीब से बचाओ बचाओ की आवाज़ सुनाई दी। उसने उस सिमत कदम बढ़ाए तो अंदाज़ा हुआ कि कोई आदमी कुएं में गिरा हुआ है। उसने रस्सी की मदद से उसे ऊपर खींचा। जब वो शख्स आधा ऊपर आया तो कांस्टेबल ने देखा कि वो आदमी एसपी साहब थे। कांस्टेबल ने फ़ौरन रस्सी छोड़ दी और हाथ उठाकर सैल्यूट किया, अरे सर आप। एक शहरी लड़की की शादी किसी गांव में हुई तो सास ने कहा, जाओ गाय को चारा डालो। लड़की जब गाय को चारा डालने गई तो गाय के मुंह से झाग निकल रही थी। तो लड़की घबरा के वापस आ गई। तो सास ने पूछा, बहू गाय को चारा क्यों नहीं डाला? लड़की बोली, गाय अभी टूथपेस्ट कर रही है। पहला मुसाफिर, आप कहाँ के रहने वाले हैं? दूसरा मुसाफिर, मैं फ़लाँ शहर का बाशिंदा हूँ। पहला मुसाफिर, बहुत खूब, मैं भी वहीं रहता हूँ। पहला मुसाफिर, किस मोहल्ले में रिहाइश गाह है आपकी? दूसरा मुसाफिर, फ़लाँ मोहल्ले में। पहला मुसाफिर, बहुत खूब, मैं भी वहीं रहता हूँ। आपका मकान किस जगह है? दूसरे मुसाफिर ने महले वकू बताया तो पहला मुसाफिर उछल पड़ा और बोला, कमाल है साहब, हद हो गई, मैं भी इसी मकान में रहता हूँ। इस पर बराबर वाली सीट पर बैठे हुए एक मुसाफिर से रहा न गया, बोला, साहब आप अजीब किस्म के लोग हैं, एक ही मकान में रहते हैं और एक दूसरे को नहीं जानते। इस पर इनमें से एक ने कहा, आप खामोश रहिए जनाब, हम दोनों बाप बेटे हैं, ये गुफ्तगू सिर्फ वक्त गुजारने के लिए हो रही है।